डूंगरपुर जिले के आसपुर और दोवड़ा थाना क्षेत्र में सोमकमला आंबा बांध से अवैध बजरी खनन के खिलाफ एसपी राशि डोगरा के निर्देश पर पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है। रात का अंधेरा होते ही एएसपी के साथ पुलिस की पांच टीमों ने सोमकमला आंबा बांध क्षेत्र के अलग अलग जगह पर दबिश दी। पुलिस ने सभी पॉइंट से नावे, ट्रैक्टर, डंपर के साथ भारी मात्रा में बजरी बरामद की है, जबकि आसपुर और दोवड़ा थाना पुलिस को इस कार्रवाई की भनक तक नहीं लगी। जिला पुलिस अधीक्षक राशि डोगरा डूडी ने बताया कि आसपुर और दोवड़ा थाना क्षेत्र में सोमकमला आंबा बांध क्षेत्र से अवैध बजरी खनन की शिकायतें मिल रही थी। इस पर डूंगरपुर मुख्यालय से पांच अलग अलग टीमें बनाई गई। ये सभी टीमें पहले से तैयार रखी गई। वहीं रात का अंधेरा होते ही एएसपी सुरेश कुमार सामरिया के साथ पांचों ठिकानों पर रेड की गई। पुलिस की टीमें सोमकमला आंबा बांध के नजदीक पारडा सकानी, वाड़ा कुंडली, इंदुरा, करेलिया पॉइंट पर रेड की। सभी ठिकानों से रात के अंधेरे में भी नावों के जरिए अवैध बजरी खनन का काम धड़ल्ले से चल रहा था। बजरी खनन के लिए लगी नावों में विशेष तरीके की मोटरें लगी हुई थी, जिनसे बजरी निकाली जा रही थी। पुलिस की रेड होते ही बजरी निकालने में जुटे माफिया भाग गए। पुलिस ने सोमकमला आंबा बांध के पास पॉइंट से तीन नावें पकड़ी है, जिसमें से दो नावें रेत निकालने का काम कर रही थी, जबकि एक नाव बजरी को किनारे लाने का काम कर रही थी। पारडा सकानी में चार नावें पकड़ी, एक ट्रैक्टर को जब्त किया। वही बजरी के बड़े बड़े चार ढेर मिले हैं। वादा कुंडली में बजरी के तीन ढेर, जिनमें करीब 25 डंपर बजरी निकाली हुई पकड़ी है। इंदौरा में तीन ढेर और करेलिया में भारी स्टॉक पकड़ा है। करेलिया से पांच डंपर भी पकड़े हैं। इसमें दो भरे हुए और तीन खाली डंपर मिले हैं। पुलिस की टीमें देर रात तक बजरी खनन के खिलाफ कार्रवाई में लगी रही।